तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। आज के ब्लॉग में हम चर्चा करने वाले हैं राजस्थान के इस बहुत ही आयुर्वेदिक दृष्टि से अगर आप इसको देखते हो, समझते हो तो ये एक बहुत ही बड़ा और बहुत ही गजब का पेड़ है। इसके बारे में आज आपको मैं ओवरऑल पूरी डिटेल देने वाला हूँ। दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आप इस वीडियो को देख के इस आयुर्वेदिक महत्व के इस पौधे की पूरी खूबी आप जान पाओगे। दोस्तों बेसिकली इसको राजस्थानी भाषा में सेनना बोला जाता है, हिंदी में इसको समझे तो सहजन बोलते हैं और इंग्लिश में इसको drum stick बोलते हैं, ठीक है। ये drum stick का पौधा होता है और दोस्तों ये जो होता है गर्मी को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। आपको पता है राजस्थान में गर्मी के टाइम पे टेम्परेचर जो है पचास डिग्री को भी क्रॉस कर देता है काफ़ी बार, तो बहुत ही हाई टेम्परेचर रहता है, तो ये गर्मी के बहुत पसंद करता है। सर्दियों में सर्दी आने पे ये एक तरीके से इसकी पत्तियाँ जल जाती है। बट इसकी क्या खासियत है दोस्तों, इसकी जड़ से लेकर ऊपर तक जो फूल बगैर फलियाँ हैं वहाँ तक का भी इसका महत्व मैं आपको समझाता हूँ, ये कैसे क्या जो है काम आता है। देखिए दोस्तों ये फलियाँ होती है, इसमें कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। पशुओं के आहार में इसकी फलियों को पत्तियों को काट के जो है ये पत्तियाँ आप देख पा रहे हो, ये पत्तियाँ जो है बहुत ही महत्व की है। आयुर्वेदिक दृष्टि से अगर आप देखा जाए तो इसका अगर आप जूस पीते हो तो आपको गठिया बाई, ठीक है, माइग्रेन और जो है कम नींद आना, अपचन, ठीक है, कॉन्स्टिपेशन, ठीक है, और बहुत ज़्यादा आपकी ड्राई स्किन रहती है, चेहरा ड्राई रहता है, ठीक है, आपकी जो है पूरी बॉडी ड्राइनेस फील करती है, ठीक है, मॉइस्चर जिसको बोलते हो आप नमी, वो बॉडी में बहुत कम रहती है, काफ़ी पानी पीते हो, ग्लूकोज की कमी रहती है, तो उसके लिए आप इसके जो है पत्तियों के जो है लगभग लगभग सौ एम एल जूस अगर इसका डेली पीते हो तो आप अनगिनत बीमारियों को दूर कर सकते हो। डैंड्रफ होना सर में और जिस तरह की चीज़ें होती है, आँखों में जलन रहना, ठीक है, मुंह में बदबू आना, ठीक है, दांतों में दर्द होना, ठीक है, बाल झड़ना, इस तरह की तमाम बहुत सारी बीमारियों का जो है आयुर्वेद की उल्लेख है इस पौधे का। तो इसकी पत्तियां बहुत ही महत्व की है आयुर्वेदिक दृष्टि से अगर आप देखो तो, सोचो तो, समझो तो, ठीक है। तो आप इसका जूस जो है डेली निकाल के पी सकते हो। और अगर आप सब्जी बनाना चाहते हो तो दोस्तों आपने आज दिन तक कभी भी किसी भी होटल की ब्रांडेड से ब्रांडेड सब्जी नहीं खाएगी, उसकी सब्जियां भी फेल हो जाएगी अगर आप इसकी सब्ज़ी बनाते हो तो। इसकी सब्ज़ी बनाने की रेसिपी सीधी सी है, आप इस फलियों की इस तरीके से फूल को तोड़ के, ठीक है, एक मिट्टी के मटके में डाल लो, ठीक है, जितना आपको सब्जी चाहिए आधा किलो की, और उसमें छाछ डाल के, नमक डाल के पाँच सात दिन तक उसको गलने के लिए छोड़ दो। उसके बाद अगर आप इसकी सब्ज़ी बनाते हो तो आपके बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। जैसा कि मैंने ओवरऑल डिजीज़ आपको बताई, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन हुआ, ठीक है, आपका नींद का कम आना हुआ, मुंह में बदबू आना हुआ, डाइजेशन सही रह न रहना, बदहाजमी रहना, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम रहना, ठीक है, बालों का झड़ना, चेहरे पे <clears throat> dryness रहना और जो है चेहरे पे बहुत ज़्यादा फुंसियाँ होना, उस तरह की प्रॉब्लम के लिए आप इसके जूस को जो है पी सकते हो, सब्जी को खा सकते हो। दोस्तों इसकी फलियाँ बहुत ही मार्केट में वैल्यू है, ये आउट ऑफ़ कंट्रीज़ में भी जो है यहाँ से जो है एक्सपोर्ट किया जाता है। और इस पौधे को लगाने के लिए कोई ख़ास चीज़ की आवश्यकता नहीं होती। आपको बहुत कम पानी में इस पौधे को लगा देना रहता है। देखिए यहाँ पे किसी भी तरह यहाँ पे पानी नहीं दिया जा रहा है। ये पौधा जैसे आम पौधे होते हैं उस तरीके से ये लगा हुआ है। और दोस्तों आप इसको देख सकते हो कि आ, कहने का मतलब ये है कि ये ओवरऑल आयुर्वेदिक के महत्व से अगर देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी जो छाल होती है जिसको आप तना बोलते हो, इसका छिलका जो होता है ये वाला, ठीक है, इसको आप निकाल के और छोटी टहनी का तना, ये तना अगर आप निकाल के इसको छील के अगर आपके दाद हो रहे हैं तो वहाँ पे आप लगा सकते हो। पुरानी कोई खुजली है तो वहाँ पे आप लगा सकते हो। पाँच सात रोज़ में आपको काफ़ी रिलीफ मिलता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसका। अगर आप और भी यूट्यूब पे वीडियो सर्च करोगे drum stick के पौधे के इम्पोर्टेंस तो आप देख पाओगे। सबसे ज़्यादा इसका प्रोडक्शन जो होता है गुजरात में होता है, उसके बाद राजस्थान है। राजस्थान में पाली, जालोर, ठीक है, इधर जयपुर, सीकर, चूरू, झुंझुनू, बहुत सी जगह इसका जो है प्रोडक्शन काफ़ी तेज़ी से होने लगा है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हमें इस तरह के पौधे के बारे में जानना रहे। और अगर ऑक्सीजन की लेवल की इसकी बात करें तो ये जो ऑक्सीजन आपके लिए रिड्यूस करता है, ठीक है, तो ओवरऑल पौधों से ये जो है एट्टी परसेंट ज़्यादा जो है ऑक्सीजन रिड्यूस करता है। अगर मान लीजिए एक बबूल का पौधा अगर आपको हंड्रेड परसेंट जो है ऑक्सीजन नहीं प्रोवाइड करवा पा रहा, तो इस तरह के पौधे आपको ऑक्सीजन के लेवल को मेंटेन करने के लिए एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये जो है छायादार पौधों की कैटेगरी में भी आते हैं। और जो है इसकी लकड़ियाँ जो है ऐसे समझिए कि सबसे ज़्यादा ईजीएस्ट वे में जो है जलाने के काम में इसकी लकड़ियाँ भी आती है। और पशुओं के लिए चारा, जैसे कि राजस्थान में चारे की भी, हरे चारे की बहुत ज़्यादा समस्या रहती है, सूखा इधर ज़्यादा रहता है, पानी की समस्या है, तो उस लिहाज से भी ये बहुत ज़्यादा काम का पौधा है। तो दोस्तों आई होप आपको इस पौधे का इम्पोर्टेंस समझ में आया होगा। आपको अगर इस पौधे को लगाना है तो आप जो है ऑनलाइन भी इसके ऑर्डर कर सकते हो। इस पौधे के आपके पादप पूरे पौधे भी मिल जाएंगे, इसके बीज भी मिल जाएंगे। और मेरा ख्याल है कि आपको टहनी लगानी चाहिए इसकी जो मोटाई में अच्छे से हो। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये मोटाई आप देख सकते हो ऊपर, इन, इनको चार पाँच फुट की हाइट से काट के आप ज़मीन में लगा सकते हो। सात आठ दिन में एक बार पानी डालना रहता है, दस बारह लीटर पानी एक बार सात आठ दिन में डाल दीजिए तो वो काफ़ी रहेगा। और ये पौधा आपको बहुत ही अच्छा बेनिफिट है। ये इकोनॉमिकली भी इसको प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं किसान लोग। तो हमारे यहाँ पे सूखा है तो आप देख सकते हो यहाँ पे कितने सारे पौधे जो है लगे हुए हैं और सभी में इस टाइम पे फूल फलियाँ आ रही है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट इसका जो है प्रोडक्शन है। तो आई होप आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के कंटेंट कवर करूंगा दोस्तों। मेक श्योर करिए आपने वीडियो को सब्सक्राइब कर लिया हो, चैनल को लाइक एंड शेयर कर लिया हो।